नमस्कार साथियों, आपका स्वागत है आपके YouTube channel trade with Ronak. चलिए दोस्तों, जैसे कि अपने Quarter 3 रिजल्ट की सीरीज चले तो उसके अंदर PNB housing finance limited का भी Quarter 3 का रिजल्ट आज ही आया है। तो उसके बारे में बात करने से पहले अगर अभी तक आपने अपना चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को बजाना बिल्कुल ना भूलिए। तो PNB housing finance limited के बारे में ज़्यादा एक्सप्लेन करने की जरूरत तो है नहीं, तो बेसिकली नाम से ही समझ आ रहा होगा हाउस, हाउसिंग फाइनेंस। तो हाउसिंग का फाइनेंस के रिलेटेड जो भी वर्किंग होता है वो PNB housing finance करती है, ठीक है ना। एक तरह से finance house home loan provide करने का कंपनी का काम है बेसिकली। अब चलते हैं इसका Quarter 3 का रिजल्ट कैसा आया तो उसके बारे में बात करते हैं। तो देखिए, तो इसका रिजल्ट जो आया आज ही आया 20 जनवरी 2022। तो इनका जो रिजल्ट निकल के आया था, आउटकम वो निकल के आया अभी इवनिंग में ही आया था पाँच बज के पंद्रह मिनट मार्केट बंद होने के बाद। जब कल मार्केट ओपन होगा तो इसमें अच्छी खासी गिरावट देखने को मिलेगी, डाउनफॉल की वजह अभी थोड़ी देर में आपको समझ आ जाएगी क्यों। ये देखिए इसका Quarter 3 का जो रिजल्ट आया तो इंटरेस्ट जो आता है इनको इस क्वार्टर में, इसको इंटरेस्ट आया इनके करोड़ में, तो 1411 करोड़ का इंटरेस्ट आया इसका इसमें। तो फीस एंड कमीशन का 60 करोड़ की आई है और नेट गेन आया फेयर चार्जेस के वजह 23 करोड़ आया। तो अदर ऑपरेशन से 0.23 करोड़ आया। तो टोटल इनकम आई है इनको राउंड फिगर बना के 1495 करोड़ रुपए की इस क्वार्टर में टोटल इनकम आई है। लास्ट क्वार्टर में इनकम थी इनकी टोटल 1586 करोड़ रुपए की। तो क्वार्टर क्वार्टर वाइज इनकम में 1000 इनकम में डाउनफॉल देखने को मिल रहा है हमारे को मोटा मोटा। देखिए लास्ट क्वार्टर सितंबर टू के अंदर 1586 करोड़ से घट के सेल हुई है 1495 करोड़। तो ये घाटा देखने को मिला हमें क्वार्टर क्वार्टर वाइज। अब ईयर ईयर वाइज कंपेरिजन करेंगे तो लास्ट ईयर जो सेल थी 1896 करोड़ थी, वो घट के हुई है 1495 करोड़। तो मोटा मोटा यहाँ भी आपको डिफरेंस देखने को मिल रहा है 400 करोड़ का। तो देखिए year year wise quarter quarter wise sale में कमी देखने को मिली है, सेल में ईयर ईयर वाइज भी और क्वार्टर क्वार्टर वाइज कमी देखने को मिली है हमारे को। अब हम चलते हैं इनके एक्सपेंस की बात करते हैं तो इस क्वार्टर इनका एक्सपेंस हुआ 1241 करोड़ रुपए का, लास्ट क्वार्टर में था 1295 करोड़ रुपए का। तो क्वार्टर क्वार्टर वाइज एक्सपेंस में कमी देखने को मिली है और ईयर ईयर वाइज भी एक्सपेंस में कमी देखने को मिली। देखिए लास्ट ईयर एक्सपेंस था 1602 करोड़ का, वो घटके हुआ 1241 करोड़। तो ईयर ईयर और क्वार्टर क्वार्टर वाइज एक्सपेंस में कमी देखने को मिली, ये बहुत अच्छी इंडिकेशन है कि कंपनी ने अपना खर्चे कम करे, तो वो अच्छा लगा देखने देखते हुए। तो अब ऑपरेशन प्रॉफिट आया जो इनको, तो इस क्वार्टर में आया 253 करोड़ रुपए का और लास्ट क्वार्टर में 291 करोड़ रुपए का था, वो घटके हुआ है 253 करोड़ रुपए का। ये डिफरेंस देखने को मिल रहा है। और लास्ट ईयर ऑपरेशन प्रॉफिट था 293 करोड़ रुपए का, वो घटके हुआ 253, यानी मोटा मोटा 40 करोड़ रुपए का नुकसान ईयर ईयर वाई भी हुआ और क्वार्टर क्वार्टर वाई भी देखने को मिल रहा है हमारे को।
अब इनके नेट प्रॉफिट की बात करेंगे तो इस क्वार्टर में इनको नेट प्रॉफिट आया एक सौ अट्ठासी करोड़ रुपये का। लास्ट क्वार्टर में इनको ऑपरेशन नेट प्रॉफिट आया तो दो सौ पैंतीस करोड़ रुपये का। तो क्वार्टर क्वार्टर वाइज प्रॉफिट में कमी देखने को मिली। नेट प्रॉफिट में 235 से घट के 188 करोड़ हुआ है और 232 से घट के 188 करोड़। तो year year quarter quarter wise profit में भी कमी देखने को मिली है, नेट प्रॉफिट में भी। अब ईपीएस की बात करेंगे अर्निंग पर शेयर की, तो देखिए इस क्वार्टर में अर्निंग पर शेयर 11.18, तो लास्ट में था 13.96, तो लास्ट क्वार्टर में 13.96 से घट के 11.18 हुआ है और लास्ट ईयर था 13.82 से घट के 11.18। तो ईयर ईयर वाई और क्वार्टर क्वार्टर वाई भी हमें कमी देखने को मिल रही है अर्निंग पर शेयर के अंदर। तो मॉरल द स्टोरी है कि जो इसके देखिए क्वार्टर थ्री का जो रिजल्ट आया वो काफ़ी ख़राब आया है, क्योंकि सेल में भी कमी देखने को मिली है हमें और प्रॉफिट में भी हमें कमी देखने को मिली, ईपीएस में भी कमी मिल रही देखिए क्वार्टर क्वार्टर वाई भी और ईयर ईयर वाई भी हमें कमी देखने को मिल रही है मोटी मोटी। तो कह सकते हैं इसका एनपीए अभी अपडेट नहीं हुआ पूरी तरह से, ना इसकी शेयर होल्डिंग अपडेट हुई है, बट जो अर्निंग शो हो रही है उसके अकॉर्डिंग मुझे लगता है यहाँ से कल के दिन इसमें गिरावट देखने को मिलेगी PNB housing finance limited के अंदर, क्योंकि जिस तरह से रिजल्ट इन्होंने घोषित करा, जिस तरह से इन्होंने अर्निंग घोषित करी है, उसका अनुमान लगाते हुए यहाँ से ये रिजल्ट इसका ख़राब आया है। ठीक है, अगर आप इसका देखते हैं इसका ट्रेडिंग, इसका मार्केट कैप क्या अभी की डेट में वो देख लेते हैं। देखिए Nse Bse दोनों पर रजिस्टर्ड है। इसका मार्केट कैप है 8,207 करोड़ रुपए का, स्टॉक पी चल रहा है नौ पॉइंट निन्यानवे का, स्टॉक आर ओ सी इसका चल रहा है eight point forty seven percent का, बुक वैल्यू इसकी 555 की है, रिटर्न ऑफ इक्विटी 11% की डिविडेंड देती नहीं है कंपनी, फेस वैल्यू इसकी 10 रुपये की है। पॉजिटिव साइन बस एक ही कंपनी के बुक वैल्यू ट्रेड करे zero point eighty eight times पे। इन्हों का एनपीएस इस क्वार्टर का एनपीए अपडेट नहीं हुआ, ये दे सकते हैं आप। एनपीए अभी ग्रोस एनपीए और नेट एनपीए अभी अपडेट नहीं हुआ है। ठीक है, तो अभी इन्होंने अपना शेयर होल्डिंग पैटर्न भी अपडेट नहीं किया है पूरी तरह से। तो देखिए अब आप चलते हैं आज के दिन में इसका ट्रेडिंग सेशन का सर, आज ये 0.78% की तेज़ी के साथ ये बंद हुआ आज के दिन में। तो एक तो ये इसके इंडिकेशन देखने को मिल रहा है हमारे को। तो अब इसके अंदर और क्या पॉजिटिव साइन है वो समझेंगे। तो देखिए आज ये ओपन होता चार सौ सतासी पॉइंट बीस पैसे पे, हाई मारा चार सौ इक्यानवे पॉइंट पचानवे पैसे का, लो मारा चार सौ अस्सी रुपये पचास पच्चीस पैसे का, फिफ्टी टू हाई है नौ सौ पच्चीस रुपये, फिफ्टी टू लो है तीन सौ पच्चीस रुपये पाँच पैसे का। पाँच दिन के अंदर तक इसने हमारे को पाँच परसेंट रिटर्न दिया माइनस में, वन मंथ के अंदर तक दो परसेंट रिटर्न दिया माइनस में, सिक्स मंथ के अंदर तक इसने इकतीस परसेंट रिटर्न दिया और ईयर टू डेट के अंदर zero point ninety five percent return दिया माइनस में। अब इसका शेयर होल्डिंग पैटर्न देता था, इसका वीक डेली चार्ट ओपन करते हैं तो डेली चार्ट पे देखिए अच्छी खासी गिरावट देखने वाली, अच्छा खासा करेक्शन के अंदर है शेयर, और शेयर अपने हंड्रेड डेज वन फिफ्टी और टू हंड्रेड एम ए के नीचे चल रहा है। और मुझे क्या लगता है कल के दिन और भी अच्छी खासी गिरावट दिखाएगा। अगर ये कल के दिन अगर ये मुझे लगता है कि अब यहाँ से अगर गिरावट दिखाई इसने, तो ये अगर यहाँ पे अब इसमें आपको फ्रेश बाइंग साढ़े चार सौ के लेवल में देखने को मिल रही है। मुझे यहाँ से सपोर्ट जो मिल रहा है यहाँ पर साढ़े चार सौ के लेवल में दिख रहा है, क्योंकि रिजल्ट का इम्पैक्ट आपको कल के दिन लगेगा। तो आप इसमें अभी फ्रेश बाइंग बिल्कुल नहीं करनी, इसे अवॉइड करिए जब तक साढ़े चार सौ के लेवल पे नहीं आता। इसमें फ्रेश बाइंग नहीं करेंगे हम लोग। अगर ये साढ़े चार सौ आता है या पाँच सौ चौबीस के ऊपर क्लोज नहीं करता है जब तक, तो पाँच सौ चौबीस और साढ़े चार सौ के बीच में हमें फ्रेश बाइंग करनी है। अदरवाइज जब तक के लिए आप अवॉइड करिए। अगर आपके पास है तो इसे होल्ड रखिए। तो इसमें यहाँ सपोर्ट दिख रहा है, अगर ये कल के दिन चार सौ पचहत्तर का लेवल गिरा ब्रेक करता तो इसमें तेज़ी की देखने को मिलेगी, फिर इसमें साढ़े चार सौ तक के लेवल आपको ईजी तरीके से दिख जाएंगे आपको, ठीक है ना। क्योंकि रिजल्ट का इंपैक्ट देखने को मिला, रिजल्ट अर्निंग बहुत ख़राब आई है हमारे को क्वार्टर क्वार्टर और ये वाई। तो अभी मेरा मानना है इसको अवॉइड करिए, इसमें कोई फ्रेश बाइंग आपको बिल्कुल नहीं करनी है। अगर कल के दिन ये चार सौ पचहत्तर के लेवल को ब्रेक करता है तो डेफिनेटली इसमें और गिरावट देखने को मिलेगी, ये साढ़े चार सौ तक के लेवल को आपको ईजी करके दिखा देगा यहाँ से। और यहाँ पे R S I M S C D पे कोई सपोर्ट नहीं दिख रहा, सारे इंडिकेशन गिरावट के दिख रहे हैं। तो आपको अब इसमें बिल्कुल ही बाइंग नहीं करनी है। इसमें रिजल्ट का इम्पैक्ट आपको कल ही देखने को मिलेगा गिरावट के साथ। इसमें अगर साढ़े चार सौ पचहत्तर के नीचे का जाता तो और गिरावट मिलेगी इसमें, तो इसमें बिल्कुल अवॉइड रखना है इसको। आई होप ये वीडियो आपकी यूजफुल है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर फॉरवर्ड करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you so much for watching this video.